जय माता दी। आप और आपके परिवारजनों पर माता रानी की कृपा सदा बनी रहे। इससे पहले की कथा सुनने के लिए और कमेंट्स करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत आभार। आज सुनिए देवी भागवत पुराण में आगे का वृतांत।
व्यास जी कहते हैं कि ताम्र की उपर्युक्त बात सुनकर देवी भगवती का मुखमंडल मुस्कान से भर गया। फिर मेघ की भांति बड़ी गंभीर वाणी में वे ताम्र से कहने लगी कि ताम्र, तेरा मूर्ख स्वामी महिषासुर अब मृत्यु को गले लगाना चाहता है। उस अज्ञानी के ऊपर कामदेव के बाण असर कर गए हैं। तू जा और उससे कह दे कि जैसी तेरी जन्मदाता भैंस है जो घास फूस खाकर तगड़ी बनी रहती है, जिसकी लंबी पूंछ है, बड़ा सा पेट है और सिर पर सींग सुशोभित है, मैं वैसी नहीं हूँ। ब्रह्मा, विष्णु, महेश, इंद्र, वरुण, कुबेर और अग्नि तक को भी मैं पति नहीं बनाना चाहती। इन सब प्रधान देवताओं को छोड़कर किस गुण की विशेषता से मैं एक पशु को स्वामी बनाने का निंदनीय काम करूंगी? मैं पति को वर्ण करने वाली स्त्री नहीं हूं। मेरे शक्तिशाली पतिदेव विराजमान हैं। वे सबके कर्ता, साक्षी, अकर्ता और निष्प्रह हैं। वे तो सब जगह विराजमान हैं। क्षमा और शांति के साकार विग्रह हैं। सब कुछ देखने और समझने की शक्ति उन्हें प्राप्त है। ऐसे सुयोग्यतम पति को छोड़कर मूर्ख महिषासुर की सेवा करने के लिए मैं भला कैसे तैयार हो सकती हूँ? तू संभल कर युद्ध कर। अभी तुझे यमराज की सवारी के लिए नियुक्त कर देती हूँ, या फिर तेरी पीठ पर पानी लाद कर जनता को जल पहुंचाने की व्यवस्था करूंगी। अरे नीच, अगर तुझे अपने प्राणों का लोभ है तो संपूर्ण दानवों के साथ शीघ्र ही पाताल भाग जा, नहीं तो संग्राम में तू मुझसे नहीं बच सकता। दोनों एक समान हो तभी उनका संयोग संसार में सुखदायी हो सकता है, नहीं तो अज्ञान से अगर विषमता में संबंध की कल्पना कर ली जाए तो दुख ही दुख उठाने पड़ते हैं। और तेरी बुद्धि पर तो पत्थर पड़ गए हैं, इसीलिए तो तू कह रहा है कि भामिनी तुम मेरे महाराज की उपासना करो। कहाँ मैं और कहाँ वो सींग वाला महिषासुर, ऐसे दो व्यक्तियों में भला कैसा संबंध? जा या फिर युद्ध कर, जैसी तेरी इच्छा हो कर सकता है। मैं तुझे तेरे परिवार के सहित मृत्यु के मुख में झोंक दूंगी। अगर युद्ध अभीष्ट ना हो तो इस लोक को छोड़कर कहीं और सुख से जीवन बिता। व्यास जी कहते हैं, इस प्रकार कहकर भगवती जगदम्बा ने बड़ी अद्भुत घोर गर्जना की। उस अवसर पर उनके कल्पांत सदृश गर्जन से दैत्यों के मन में आतंक छा गया। ऐसी गंभीर गर्जना हुई कि उसके प्रभाव से पृथ्वी कांपने लगी, पहाड़ डगमगा गए और दैत्यों की स्त्रियों का गर्भपात आरंभ हो गया। उस शब्द को सुनकर ताम्र का मन भी भय से व्याप्त हो गया और वो वहां से भागकर महिषासुर के पास चला गया। यही नहीं, किंतु उस नगर के जितने भी दैत्य थे उन सब का मन चिंता से आकुल हो गया। राजन, उन सब के कान उस भीषण गर्जना से बहरे हो गए। एकमात्र भाग जाना ही अब उनका ध्येय रह गया। उसी क्षण क्रोध में आविष्ट होकर सिंह ने भी बड़ी भीषण गर्जना की।
उस भैरवनाद के कारण दैत्यों के रोम रोम में भय भर गया। ताम्र को वापस आया देखकर महिषासुर की बुद्धि भी चौंधिया गई। तब मंत्रियों के साथ बैठकर वह परामर्श करने लगा कि अब क्या करना चाहिए, दुर्ग का सहारा लिया जाए या फिर युद्ध हो, या फिर युद्ध भूमि से ही निकलकर भाग चले। महानुभाव दानवों, आप लोगों को यहाँ से भाग जाने में ही कल्याण की संभावना दिखती है। आप सबके सब बुद्धिमान, युद्ध में कभी पीछे पैर ना रखने वाले और शास्त्रों के पारगामी विद्वान हैं। इस अवसर पर कार्य में सफलता प्राप्त करने के लिए कोई अत्यंत गुप्त मंत्रणा करना बड़ा आवश्यक है। राज्य की स्थिति में मंत्रणा को ही प्रधान कारण माना गया है। राज्य को सुरक्षित रखने की इच्छा हो तो राजा के लिए सदाचारी विद्वान मंत्रियों से मंत्रणा करना अनिवार्य है। मंत्रणा का भेद फूट जाने पर राज्य और राजा दोनों का विनाश हो सकता है। अपना विचार सबको पता ना चल जाए, इस भय से कल्याणकामी पुरुष अपने अभिप्राय को भलीभांति गुप्त रखते हैं। इसलिए इस समय मंत्रिमंडल देश और काल के अनुसार अपना हेतुयुक्त हितकारक मत प्रकट करे। नीतिपूर्वक विचार करके ही अपना मत बताना चाहिए। यहाँ जो देव निर्मित स्त्री आई है उसमें अपार पराक्रम है। अकेले ही निराधार इसके यहाँ आने का भला क्या कारण है, इस बात पर विचार किया जाए। वह युवती स्त्री युद्ध के लिए बार बार आह्वान कर रही है, इससे बढ़कर और भला क्या आश्चर्य होगा। युद्ध छिड़ जाने पर विजयश्री मिलेगी या नहीं, त्रिलोकी में ये कौन जान सकता है। बहुतों की विजय और एक की तो हार होती ही है। ये भी निश्चित बात नहीं है क्योंकि युद्ध में जय और पराजय की बात सदा दैव के अधीन समझनी चाहिए। श्री सूत जी कहते हैं, अपने स्वामी महिषासुर के सार गर्भित वचन सुनकर महान यशस्वी विडलाक्ष हाथ जोड़कर कहने लगा कि राजन, विशाल नेत्रों वाली इस स्त्री के विषय में फिर से यत्नपूर्वक जानकारी प्राप्त कर लेनी चाहिए। ये किस उद्देश्य से और कहाँ से आई है, किसके साथ इसका विवाह हुआ है? स्त्री के हाथ से आपका वध तो निश्चित है, देवता इस विषय को भली भांति जानते हैं और लगता है कि उन्होंने ही अपने सामूहिक तेज से उत्पन्न करके इस कमल नयनी को यहाँ भेजा है। वे सब के सब युद्ध देखने की इच्छा से छुपकर संप्रति आकाश में विद्यमान हैं। उन्हें भी युद्ध की कम लालसा नहीं है महाराज। समय आने पर वे सभी इस स्त्री के सहायक बन जाएंगे। विष्णु प्रभृति वे प्रधान देवता युद्ध भूमि में इस कामिनी को अग्रसर बनाकर हमारा वध कर डालेंगे। साथ ही वो स्त्री आपको मार डालेगी। राजन, मेरी समझ से उन देवताओं का यही मनोरथ है। भविष्य में होने वाले परिणाम की भली भांति जानकारी मेरे लिए सुलभ नहीं है प्रभु, इसलिए आप इस समय युद्ध ना करें। बस अब इससे अधिक मैं कुछ नहीं कह सकता। कार्य की प्रधानता मानकर हम लगातार आपके लिए मर मिटने को तैयार हैं। आपके साथ आनंद का अवसर भी तो हमें मिलता ही है। हम तो आपके अनुचर हैं और यही हमारा धर्म है।
दुर्मुख बोला, राजन, मैं जानता हूं कि आज युद्ध में हमारी विजय अवश्य होगी। पीछे पैर रखना सर्वथा अवांछनीय है। ऐसा करने से हमारी कीर्ति में कलंक लग जाएगा। जब इंद्र आदि देवताओं के साथ लोहा लेना पड़ा था, तब भी तो भागने जैसे निंदित कार्य का आश्रय नहीं लिया गया था। फिर इस अकेली स्त्री के सामने ऐसा क्यों किया जाए? इसलिए महाराज, मेरी नजर में तो युद्ध करना ही परम आवश्यक है। युद्ध में विजय अथवा मरण ये दो ही होते हैं। जो होनी है उसको टालना असंभव है। फिर जानकार पुरुष भला क्यों चिंता करे? संग्राम में काम आ जाने पर यश मिलता है और जीवित रहने पर सुख की प्राप्ति होती है। ये दोनों ही फल मन के अनुकूल हैं। ये मानकर अब युद्ध करने के लिए तत्पर हो जाना चाहिए। भाग जाने पर तो जगत में निंदा होगी, आयु समाप्त हो जाने पर मरना तो निश्चित ही है। इसलिए जीने और मरने के बारे में व्यर्थ चिंता नहीं करनी चाहिए। व्यास जी कहते हैं, वाष्कल बातचीत करने में बड़ा कुशल था। उसने दुर्मुख की बात सुनने के बाद हाथ जोड़कर बड़ी नम्रता से महिषासुर से ये कहा कि राजन, ये कार्य कायर व्यक्तियों के लिए अप्रिय है। आपको इस कार्य के विषय में कुछ भी चिंता नहीं करनी चाहिए। मैं अकेले ही चंचल नेत्रों वाली चंडी को मार डालूंगा। राजन, बस आप मन में उत्साह रखिए, मैं निर्भीक होकर युद्ध करूंगा। राजन, मेरे प्रयास से वो चंडिका यमराज के घर अवश्य ही पहुंच जाएगी। मैं इंद्र, वरुण, कुबेर, सूर्य, चंद्रमा, यमराज, अग्नि, वायु और विष्णु और शंकर से भी नहीं डरता। फिर अभिमान में चूर रहने वाली वो अकेली स्त्री भला मेरा क्या कर सकती है? मेरे चमकीले बाणों से उसके प्राण पखेरु उड़ जाएंगे। आज आप मेरी भुजाओं का बल देखिए महाराज, फिर सुखपूर्वक विहार कीजिएगा। इसके साथ युद्ध करने के लिए आपको खुद युद्ध मैदान में नहीं जाना चाहिए। व्यास जी कहते हैं, इस प्रकार अभिमान में भरा रहने वाला वाष्कल महिषासुर के प्रति अपना अभिप्राय व्यक्त कर गया। इसके बाद दुर्धर उस राक्षस राज को प्रणाम करके कहने लगा कि महाराज, देवताओं द्वारा रची हुई उस देवी को मैं परास्त कर दूंगा। अठारह भुजा धारण करके वह सुंदरी अवश्य ही किसी कारणवश यहाँ आई है। राजन, देवताओं की बनाई हुई ये माया है और आपको भयभीत करने के लिए ही इसका यहाँ आगमन हुआ है। ये तो केवल डराने के लिए ही है। ऐसा जानकर आप अपने मन का मोह त्याग दीजिए। राजन, ये राजनीति है। अब मंत्रियों के संबंध में कुछ बात कहता हूं, सुनिए। कितने ही मंत्री सात्विक और राजस प्रकृति के होते हैं, इनके अलावा कुछ तामस भी होते हैं। राजन, उनके मन में स्वामी के कार्य से किंचित मात्र भी विरोध नहीं रहता। वे धार्मिक और मंत्रशास्त्र के पारगामी विद्वान होते हैं। व्यास जी कहते हैं कि इस प्रकार महाबाहु वाष्कल और दुर्मुख महिषासुर की आज्ञा लेकर वहां से चल पड़े।
उनके सर्वांग से अभिमान टपक रहा था। संपूर्ण अस्त्र शस्त्रों से वे पूर्ण जानकार थे, इसलिए वे मदोन्मत्त दानव युद्ध के मैदान में पहुंच गए। वहां भगवती जगदम्बा विराजमान थी। उनसे वे मेघ की तरह गंभीर वाणी में कहने लगे, देवी, जिन महात्मा महिषासुर ने देवताओं को परास्त कर दिया है, उन्हें तुम पति रूप में स्वीकार कर लो। सुंदरी, वे राजन संपूर्ण दैत्यों के अधिष्ठाता हैं। सर्वलक्षण संपन्न सुंदर मनुष्य का रूप धारण करके दिव्य आभूषणों से आभूषित होकर एकांत में वे तुमसे भेंट करेंगे। फिर तो त्रिलोकी की सारी संपत्ति तुम्हें भोगने का सुअवसर प्राप्त होगा। महिषासुर की अंग कांति बड़ी कमनीय है। मनोयोग पूर्वक तुम उनसे प्रेम कर लो। ये नरेश महान पराक्रमी है, इन्हें पति बनाकर तुम सांसारिक उस अद्भुत सुख को जिसके लिए स्त्रियां प्रायः लालायित रहती हैं प्राप्त कर लोगी। देवी कहने लगी, अरे धूर्तो, तुम ये क्या समझ रहे हो कि काम के चंगुल में फंसा हुआ ये कोई अत्यंत अशिक्षित अबला है? मैं महान मूर्ख महिषासुर की सेवा कैसे करूं? संभ्रांत कुल की स्त्रियां जो कुल, शील और गुणों में समानता रखता है वैसे ही पुरुष की उपासना करती हैं, बल्कि रूप, चातुरी, बुद्धि, शील और क्षमा आदि में उसे और भी बढ़ चढ़कर होना चाहिए। और ये महिषासुर तो पशु का शरीर धारण किए रहता है, पशुओं में भी इसकी जाति अधम मानी जाती है। फिर कौन देवरूपिणी ऐसी स्त्री होगी जो काम के वशीभूत होकर इस पशु को अपना पति बनाना चाहेगी? तुम अभी अपने स्वामी के पास चले जाओ। अरे वाष्कल और दुर्मुख, तुम तुरंत अपने स्वामी महिषासुर के पास, जिसके सिर पर बड़े बड़े सींग हैं और जो हाथी की तरह धूल धूसरित पड़ा रहता है, जाओ और मेरे ये वचन उसे कह दो कि तू पाताल में चला जा या फिर आकर मेरे साथ युद्ध कर। युद्ध होने पर ही देवराज इंद्र निर्भय हो सकते हैं, ये अटल सत्य है। मैं तो तुझे मारकर ही जाऊंगी, बिना मारे नहीं जा सकती। प्रचंड मूर्ख, मेरी इस बात पर विचार करके फिर तेरी जैसी इच्छा हो वैसा कर। अरे चार पैर वाले जानवर, मेरे सामने विजयी हुए बिना कहीं भी भाग में, चाहे वो पृथ्वी का कोई भाग हो, पर्वत की गुफा हो या फिर आकाश ही क्यों ना हो, तुझे कहीं भी जगह मिलना असंभव है। व्यास जी कहते हैं, देवी भगवती के ऐसा कहने पर वाष्कल और दुर्मुख दोनों दैत्य क्रोध से तमतमा उठे। उनकी आंखें नाचने लगी। वे दोनों वीर हाथ में धनुष और बाण लेकर युद्ध करने के लिए तैयार हो गए। भगवती जगदम्बा गंभीर गर्जना करके बड़ी निडरता से विराजमान थी। कुरुवंश को सुशोभित करने वाले राजन वे दानव पूरी शक्ति लगाकर देवी के ऊपर बाण बरसाने लगे। भगवती को देवताओं का कार्य सिद्ध करना था। वे सुमधुर गर्जन करके दानवों के प्रति पर्याप्त मात्रा में बाण वर्षा करने को तत्पर हो गई। उन दोनों दैत्यों में वाष्कल बड़ा चंचल था। वो तुरंत सम्रांगण में भगवती के सामने आ गया। अभी दुर्मुख दर्शक बनकर देवी की ओर दृष्टि लगाए हुए खड़ा हुआ था। फिर तो वाष्कल और देवी में बड़ा भीषण युद्ध आरंभ हो गया।
बाण, तलवार और परिघ के आघातों से भीरुजनों के मन में भय ही भय उत्पन्न होता है। उन भगवती जगदम्बा को भला क्या डर था? युद्ध में अपना मनोबल और पराक्रम दिखाने वाले उस दैत्य को देखकर अब उन्हें क्रोध हो आया। तेज धार वाले भयानक पांच बाणों को धनुष पर चढ़ाकर उन्होंने उसे कान तक खींचा और उन्हें वाष्कल पर चला दिया। दैत्यवर वाष्कल के पास भी वैसे ही तीखे तीर थे। उन तीरों से उसने देवी के बाण काट गिराए। साथ ही उसने सात बाणों से भगवती सिंह वाहिनी के ऊपर चोट की। देवी ने भी अत्यंत तीखे पीले रंग वाले दस बाणों से उस नीच दानव पर आघात किया। साथ ही दानव के बाण अपने सहायकों से काट दिए। वे बार बार अट्टहास करने लगी। भगवती के पास एक अर्धचंद्र नामक बाण था। इससे उन्होंने वाष्कल के धनुष को छिन्न भिन्न कर दिया। तब वह दैत्य हाथ में गदा लेकर मारने के लिए देवी पर टूट पड़ा। ये देखकर चंडिका ने अपने गदा प्रहार से उसे धाराशायी कर दिया। वाष्कल बड़ा पराक्रमी था। दो घड़ी तक जमीन उसकी शैया बनी रही, फिर वह तेजी से उठा और भगवती चंडी पर गदा चलाने लगा। उस दैत्य को सामने आते देखकर देवी क्रोध से उबल गई। त्रिशूल से उसकी छाती में बड़ी भीषण प्रहार किया। चोट लगते ही वाष्कल जमीन पर गिर पड़ा और उसके प्राण पखेरु उड़ गए। उस दुराचारी दानव के गिरते ही उसकी सेना नष्ट भ्रष्ट हो गई। आकाश में स्थित देवताओं को बड़ा हर्ष हुआ। भगवती जगदम्बा की वे जय जयकार करने लगे। इधर वाष्कल के मर जाने पर अत्यंत शक्तिशाली दुर्मुख अब युद्ध के मैदान में देवी के सामने उपस्थित हुआ। क्रोध से उसकी आंखें लाल हो गई थीं। उस समय दुर्मुख कवच पहनकर रथ पर बैठा हुआ था। उसके हाथ में धनुष और बाण थे। अरे अबले, ठहरो ठहरो, ऐसा बार बार उसके मुंह से आवाज निकल रही थी। उसे आगे बढ़ते देखकर भगवती ने शंख ध्वनि की। उस दानव का क्रोध बढ़ाती हुई वे अपना धनुष टंकारने लगी। तब दुर्मुख भी बाण चलाने को तत्पर हो गया। उसके तीखे और शीघ्रगामी बाण विषधर सर्प के समान भयंकर थे। भगवती महामाया ने अपने सहायकों से उसके तीर काट डाले और फिर गर्जना करने लगी। राजन, अब तो दोनों में महान भयंकर युद्ध होने लगा। बाण, शक्ति, गदा, मूसल और तोमर आदि अस्त्र शस्त्रों से वे एक दूसरे पर प्रहार करने लगे। उस समय युद्ध स्थल में रक्त की नदी बह चली। उस नदी के तट पर कटकर गिरे हुए वीरों के मस्तक इस प्रकार सुशोभित हो रहे थे मानो तैरने की कला सीखने वाले यमराज के दूत अभ्यास करने के लिए तुम्बी एकत्रित किए हुए हों। उस अवसर पर वहां की भूमि बड़ी भयंकर हो गई थी, क्योंकि चारों ओर कटी हुई लाशें बिछी हुई थी। उन्हें खाने वाले श्रृंगाल आदि क्रूर जानवरों का पूरा समूह जुटा हुआ था। सियार, कुत्ते, कौवे, कांक और गीध, बाज उन दुष्ट दानवों के मरे हुए शरीरों को नोच नोच कर खा रहे थे।
मृतकों के संसर्ग से बड़ी दुर्गंधित हवा चलने लगी थी। मांसभक्षी जानवर बड़े जोर जोर से चिल्ला चिल्लाकर भयानक आवाज कर रहे थे। तब दुरात्मा दुर्मुख क्रोध से तिलमिला उठा। काल ने उसकी विवेक शक्ति नष्ट कर दी थी। अपनी सुंदर भुजा ऊपर उठाकर अभिमान के साथ वह देवी से कहने लगा, चंडी, तुम्हारे तो सभी अंग बड़े सुकोमल हैं। सुंदरी, तुम अब भी मान जाओ और मद्यपान करके मस्त रहने वाले दानवेश्वर महिषासुर की सेवा करना स्वीकार कर लो, नहीं तो आज ही मैं तुम्हें काल का कलेवा बना दूंगा। तब देवी बोल उठी कि तेरे सिर पर मौत नाच रही है, तू काल से मोहित हो गया है, इसलिए जी भरकर अनाप शनाप बक ले। मैं अभी तुझे यमराज के घर वैसे ही भेजने वाली हूँ जैसे इस वाष्कल को भेज दिया है। मूर्ख, जा या फिर रह, तुझे मरना तो अभीष्ट है, इसलिए पहले मैं तेरे प्राण हरकर मूढ़ बुद्धि महिषासुर को मारने की व्यवस्था करूंगी। अब तो दुर्मुख मरने के लिए उद्यत होकर आया ही था। भगवती चंडिका की बात सुनकर उसने उन पर बाणों की भयंकर वर्षा आरंभ कर दी। देवी ने अपने बाणों से दुर्मुख के सभी बाण काट दिए। साथ ही उस दानव पर इस प्रकार बड़े जोर से प्रहार किया मानो इंद्र वृत्तासुर वज्र फेंक रहे हों। अब भगवती चंडिका और दुर्मुख दोनों आपस में घमासान युद्ध करने लगे। देखकर कातरों का कलेजा दहल उठता था। शूरवीर उत्साहित हो रहे थे। देवी ने बड़ी शीघ्रता के साथ दुर्मुख के धनुष को काट डाला। उनके वैसे ही पांच बाणों से दानव का उत्तम रथ भी छिन्न भिन्न हो गया। रथ टूट जाने पर महाबाहु दुर्मुख दुर्धर्ष गदा हाथ में लेकर पैदल ही भगवती की ओर दौड़ा और पूरी शक्ति लगाकर सिंह के मस्तक पर उसने अपनी गदा से चोट पहुंचाई। महाबली सिंह प्रहार से व्यथित होने पर भी अपने स्थान से विचलित नहीं हुआ। गदा लेकर सामने खड़े हुए दुर्मुख को देखकर भगवती जगदम्बा ने अपनी तीखी तलवार से किरीट सहित उसके मस्तक को धड़ से अलग कर दिया। मस्तक कट जाने पर दुर्मुख के प्राण प्रयाण कर गए, वो जमीन पर पड़ गया। उसे देखकर आनंद से देवता विह्वल हो उठे। उन्होंने उच्च स्वर से जयध्वनि आरंभ कर दी। साथ ही वे देवी की स्तुति करने लगे। बहुत से देवता आकाश में स्थित होकर भगवती के ऊपर पुष्प बरसाने लगे। उनके मुख से जय जयकार की घोषणा हो रही थी। युद्ध के मोर्चे पर दुर्मुख की जीवन लीला समाप्त हो गई। ये देखकर ऋषियों, सिद्धों, गंधर्वों, विद्याधरों और किन्नरों के मुख पर प्रसन्नता की किरणें चमक उठी।
जय माता दी। आज के अध्याय में बस इतना ही। इसके आगे की कथा आप सभी अगले अध्याय में जरूर सुनिएगा।